Hello and welcome to Amy Crazy Tadka. मेरा नाम है अमृता। तो आज के वीडियो में मैं आपके साथ में शेयर करने वाली हूँ Top Load Washing Machine का पूरा function, A to Z function आपके साथ में मैं शेयर करने वाली हूँ इस वीडियो में। मतलब शुरू से लेके अंत तक आपको क्या क्या वो मशीन जो है ऑपरेशन करती है, कैसे फंक्शन करती है, सारी डिटेल्स आपको इस वीडियो में मिलेंगे। कई लोगों ने मुझसे ये टॉपिक के ऊपर रिक्वेस्ट करा था, तो मैं आप लोगों के लिए जो है रिक्वेस्टेड वीडियो लेकर आई हूँ दोस्तों। उम्मीद करती हूँ आपको मेरी वीडियो अच्छी लगेगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो के नीचे लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन के साथ सब्सक्राइब करेंगे तो सारी नोटिफिकेशंस मेरे वीडियो की आपको सबसे पहले मिल जाएंगी। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ में Top Load Washing Machine का डिटेल्ड वीडियो लेकर आई हूँ। डिटेल एक्सप्लेनेशन शुरू से लेके अंत तक के पूरा प्रोसीजर आपको इस वीडियो में बताऊंगी। तो जितने भी आपके डाउट्स हैं सारे इस वीडियो में क्लियर हो जाएंगे। तो सारे धुलने वाले जो कपड़े होते हैं मैंने इसमें डाल दिए और डिटर्जेंट मैंने नहीं डाला है क्योंकि मुझे आपको बताना है कितनी अमाउंट में मैं डिटर्जेंट लेती हूँ। डिटर्जेंट डालने से पहले आप देख लीजिए मैंने टब कितना भरा है। टब मैंने इतना भरा है और इतना इतना सा जो है गैप उसमें छोड़ दिया है ऊपर, ताकि कपड़े अच्छे से घूमें। बिल्कुल भी डिटर्जेंट कपड़ों में चिपकना नहीं चाहिए। अगर अच्छे से कपड़े घूमते नहीं हैं तो डिटर्जेंट कपड़ों में रह जाता है, इसलिए आपको इतना इतना जो है स्पेस रखना ज़रूरी है कपड़ों को घूमने के लिए। आप चाहे जो कपड़ा डालो लेकिन इतना स्पेस आपको ऊपर रखना ही रखना है। इससे क्या होता है, कपड़े भी हमारे साफ धुलते हैं। तो काफ़ी सारे लोगों का डाउट होता है कि कितने कपड़े हमें डालने चाहिए, तो आप समझ लीजिए आप जितने भी कपड़े डालें ऊपर आपको इतनी जगह छोड़नी ही छोड़नी है। तो I hope आपका ये डाउट क्लियर हो गया होगा। और यहाँ पे आपको डालना है डिटर्जेंट। तो चलिए मैं जल्दी से डिटर्जेंट को डाल देती हूँ और कितनी क्वांटिटी में ले रही हूँ वो भी बताती हूँ। तो मैंने यहाँ पे वन स्कूप लिया है डिटर्जेंट का, उसको डाल देंगे। और कई लोग मुझसे पूछते हैं कौन सा डिटर्जेंट मैं यूज़ करती हूँ, तो मैंने फ़िलहाल यहाँ पे लिया है अभी सर्फ एक्सेल, तो पूरा मैं डाल दूँगी इसको। और एक आधा स्कूप मैं और ले लूँगी कपड़ों के हिसाब से, आप कम या ज़्यादा अपने हिसाब से कर सकते हैं। और ध्यान में रखिए जिनकी भी टॉप लोड मशीन है आपको डिटर्जेंट का इस तरीके से दिया होगा, उसी में आपको डिटर्जेंट डालना है। और मैं यहाँ पे डाल दूँगी फैब्रिक सॉफ्टनर, तो उसको भी स्पेसिफिक एरिया दिया गया है। बहुत लोगों का कन्फ्यूजन रहता है कि इसको हम लोग कब, हमें कब डालना है, कहाँ डालना है। तो आप देख लीजिए मैं कहाँ पे डालती हूँ इसको और कब डालते हैं इसको। तो मैं अभी डालूँगी इसमें आधा ढक्कन मैंने यहाँ पे फैब्रिक कंडीशनर ले लिया है। ये ज़रूरी नहीं है डालना, लेकिन मैं डाल रही हूँ। अगर आप भी डालते हैं तो इस तरीके से आप डाल सकते हैं। तो हमें जो है फैब्रिक सॉफ्टनर को डालना है मशीन शुरू होने से पहले ही।
तो पूरा मैंने इसमें डाल दिया आधा ढक्कन। जैसे कि मैंने बोला आपके पास सॉफ्टनर नहीं है तो आप उसको अवॉइड भी कर सकते हैं, सिर्फ डिटर्जेंट भी आप डाल सकते हैं और यहाँ पे आप लिक्विड डिटर्जेंट का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो चलिए मैंने ढक्कन लगा दिया है, मशीन को स्टार्ट करते हैं, मेन स्विच ऑन कर देंगे और टैप को ऑन कर देंगे। तो मेन स्विच ऑन करने के बाद में पावर का बटन है, उसको बस आपको प्रेस करना है एक बार। दोस्तों इस मशीन का बहुत ही ईजी फंक्शन है, कोई भी इसे ऑपरेट कर सकता है, आपकी मम्मी, ग्रैंड मदर वगैरह कोई भी इसे ऑपरेट कर सकते हैं। मोस्टली जो है मम्मियाँ या ग्रैंड मदर्स जो है सेमी ऑटोमेटिक मशीन लेते हैं क्योंकि उसका ऑपरेशन ईजी होता है, लेकिन ये जो मशीन है वो सेमी ऑटोमेटिक से भी ईजी है। तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे जैसे मैंने ऑन कर दिया, वॉश, रिंस और स्पिन का ऑप्शन आज सिलेक्ट हो चुका है और यहाँ पे डिफ़ॉल्ट है क्विक वॉश। तो मैं यहाँ पे साइकिल को चेंज कर सकती हूँ, चाहे तो आप क्विक वॉश में भी आप कर सकते हैं। ये क्विक वॉश सिर्फ लेता है 28 मिनट्स पूरे कपड़े को क्लीन करके सुखाने के लिए। बस 28 मिनट्स में आपका पूरा जो है प्रोसीजर कंप्लीट हो जाएगा। आप चाहे तो साइकिल को चेंज भी कर सकते हैं इस बटन को दबा के, जैसे delicate, soak plus normal, blanket, eco tub clean, जो आपको करना है आप कर सकते हैं। तो चलिए एक नॉर्मल ऑप्शन में वॉश करके आपको दिखाती हूँ। वॉश रिंस स्पिन तो पहले से ही सिलेक्टेड है और अगर आपको साइकिल चेंज नहीं करना है तो आप क्विक वॉश जो डिफ़ॉल्ट था उसमें भी आप डायरेक्टली स्टार्ट का बटन दबा सकते हो और कुछ भी आपको करने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन मैं आपको यहाँ पे एक्स्ट्रा बताऊंगी आपको कि आपको मानसून ऑप्शन अगर सिलेक्ट करना है, जैसे कि बारिश का सीज़न होता है जहाँ पे आपको चाहिए, आप कहीं बाहर जाने वाले हो, आपको चाहिए कि आपके कपड़े जो है वो जल्दी से जल्दी सूख जाए, तो आप यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हैं मानसून का ऑप्शन। बारिश का सीज़न है तो उस कपड़े जल्दी नहीं सूखते हैं, फिर भी आप इसमें ये ऑप्शन सिलेक्ट कर सकते हैं जहाँ पे आपके फटाक से कपड़े जो है जल्दी से सूख जाते हैं। तो हमें मिलते हैं यहाँ पे पंद्रह मिनट और तीस मिनट। तो जितना भी टाइम ये लेगा नॉर्मल मोड में उससे पंद्रह मिनट ये एक्स्ट्रा लेगा अगर आप पंद्रह मिनट सिलेक्ट करते हो, तीस मिनट एक्स्ट्रा लेगा अगर आप तीस मिनट का सिलेक्ट करते हैं। तो इस तरीके से इस बटन को एक बार दबाने से आप सिलेक्ट कर सकते हैं और कैंसिल करना है तो फिर एक बार दबाइए, पूरा सेटिंग कैंसिल हो जाएगा। मैं दिखाती हूँ आपको, और एक बार आप दबाएंगे इसको तो देखिए पूरा जो सेटिंग है कैंसिल हो जाएगा अगर आपको नहीं चाहिए तो। चलिए मैं आपको सिलेक्ट करके ही बताती हूँ। यहाँ पे पंद्रह मिनट का मैंने सिलेक्ट कर लिया है, तो जितना भी नॉर्मल मोड के लिए ऑप्शन ये टाइम लेता है उससे पंद्रह मिनट एक्स्ट्रा लेगा। और वाटर लेवल तो ये अपने आप सिलेक्ट कर लेता है। ये जैसे कि मैंने बताया बहुत ही स्मार्ट मशीन, आपको कुछ भी यहाँ पे खुद से सिलेक्ट करने की ज़रूरत नहीं है, खुद से जो है कपड़ों को डिटेक्ट कर लेता है, कपड़ों के वेट को डिटेक्ट कर लेता है और वाटर लेवल उसी के हिसाब से सिलेक्ट कर लेता है। तो मैंने जो है आपको एडिशनल सेटिंग बताई है। तो चलिए इसको स्टार्ट कर देते हैं और आप देख पा रहे होंगे कि वॉशिंग मशीन ने अपना काम जो है शुरू कर दिया है, डिटेक्ट करना, कपड़ों का वेट डिटेक्ट करना, और जैसे ही डिटेक्ट कर लेता है वाटर लेवल अपने आप सिलेक्ट हो जाता है।
तो यहाँ पे जो है हमारा वाटर लेवल सिलेक्ट हो चुका है, टाइमिंग भी सेट हो चुका है और वाटर लेवल टू पे सिलेक्ट किया है मशीन ने। आप चाहें और पानी आना भी शुरू हो चुका है देखिए। और आप चाहें तो वाटर लेवल को इंक्रीज़ या डिक्रीज़ कर सकते हैं अपने हिसाब से। आप चाहते हैं कि ज़्यादा हो वाटर लेवल तो आप ज़्यादा के लिए सिलेक्ट कर सकते हैं। जैसे ही आप वाटर लेवल इंक्रीज़ करेंगे, यहाँ पे टाइमर भी आपका देखिए इंक्रीज़ हो रहा है। अगर मैं चाहूँ वाटर लेवल फोर पे रखना तो फोर पे भी रख सकती हूँ, अगर मैं चाहूँ फाइव पे रखना तो फाइव पे भी रख सकती हूँ। और इसके कम भी कर सकते हैं आप, फोर से टू वन जैसे आपको चाहिए उस हिसाब से आप वाटर लेवल को यहाँ से आसानी से सिलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे सारी सेटिंग हो गई है। और एक बात बता दूँ, जैसे आपने सारा का सारा सेटिंग कर लिया उसके बाद अगर आपको चाहिए तो देखिए मानसून ऑप्शन में प्रेस कर रही कर रही हूँ लेकिन वो चेंज नहीं हो रहा है। यहाँ पे कोई भी सेटिंग अभी चेंज नहीं होगी। साइकिल भी यहाँ पे मैं प्रेस कर रही हूँ लेकिन चेंज नहीं हो रहा है। एक बार सिलेक्ट कर लिया तो सिलेक्ट हो गया है। ना साइकिल ऑप्शन चेंज होगा ना मानसून ऑप्शन यहाँ पे चेंज होगा। तो यहाँ पे हमने सारी की सारी सेटिंग कर ली है और मशीन भी जो है स्टार्ट हो चुकी है। लेकिन आप वाटर लेवल यहाँ से फिर से सिलेक्ट या डीसिलेक्ट कर सकते हैं। तो चलिए चलने देते हैं मशीन को। 58 मिनट्स का टाइम ले रही है। जैसे कि मैंने बताया आपको क्विक मोड पे भी आप वॉश कर सकते हैं, जिसमें कि 28 मिनट्स में ही मशीन पूरा उसका जो फंक्शनिंग होता है वो कंप्लीट हो जाता है। लेकिन मैंने यहाँ पे जैसे कि बताया कि आपको मैंने एक्स्ट्रा यहाँ पे फीचर्स सिलेक्ट किए हैं, इसकी वजह से टाइमिंग ज़्यादा ले रहा है। यहाँ पे जो है मशीन में पानी भर चुका है, मशीन घूमना स्टार्ट हो गई है। वॉश जो है फंक्शन चल रहा है यहाँ पे। मैं पूरा प्रोसीजर बताऊंगी आपको, वॉश, रिंस और स्पिन तीनों भी बताऊंगी आपको, ताकि आपको कोई कन्फ्यूजन ना रहे। और जैसे ही फोर लेवल तक पानी भर जाता है मशीन अपना काम शुरू कर देती है। तो मशीन ने अपना काम शुरू कर दिया है। और आपको टैप यहाँ पे ऑफ़ करने की ज़रूरत नहीं। कई लोगों के क्वेश्चन आते हैं कि क्या हम टैप को ऑफ़ कर दें पानी भरने के बाद, तो बिल्कुल आपको टैप को ऑफ़ नहीं करना है, क्योंकि एक और बार मशीन बीच में पानी लेती है। तो आपको टैप को ऑन ही रखना है। आप देख पा रहे होंगे कि ये बहुत ही स्मार्ट मशीन है, ये ऑटोमेटिकली पानी को बंद कर देती है, इसीलिए आपको टैप ऑफ करने की ज़रूरत नहीं है, क्लोज़ करने की ज़रूरत नहीं है। और आपका पानी बिल्कुल भी यहाँ पे वेस्ट नहीं होता है, क्योंकि मशीन ने ऑटोमेटिकली पानी लेना बंद कर दिया है। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है कि पूरे प्रोसेस तक आपको पानी ऑन ही रखना है। तो यहाँ पे जो है वॉश चल रहा है, मशीन कपड़ों को धो रही है। यहाँ पे फंक्शन भी वॉश का चल रहा है, 54 मिनट्स बाकी है। सारे फंक्शन मैं आपको बताऊंगी, वॉश, रिंस और स्पिन तीनों भी फंक्शन आपको मैं डिटेल में बताने वाली हूँ। तो एंड तक के वीडियो में ज़रूर बने रहे ताकि आपको कोई भी कन्फ्यूजन ना हो। तो हमने क्योंकि एक्स्ट्रा स्पेस छोड़ी थी ऊपर, देखिए कितना अच्छे तरीके से कपड़े घूम रहे हैं और अच्छे से धुलेंगे भी कपड़े, साफ धुलेंगे और बिल्कुल भी कपड़ों में डिटर्जेंट नहीं रहेगा इससे।
और आपने देखा मैंने कितना क्वांटिटी में डिटर्जेंट लिया, सब सब कुछ मैंने क्लियरली आपको इस वीडियो में बताया है ताकि कोई भी कन्फ्यूजन ना रहे। तो देखिए यहाँ पे थर्टी सेवन मिनट्स बचे हुए हैं। रिंस जो है फंक्शन शुरू हो चुका है। तो रिंसिंग में क्या करता है, पूरा पानी एक मशीन निकाल देता है। जो भी कपड़े धुले हैं वो पूरा पानी मशीन निकाल देता है। काफ़ी लोग लोगों को क्वेश्चन था कि रिंस में एग्जैक्टली होता क्या है, तो आपको मैं दिखा दूँगी यहाँ पे एग्जैक्टली क्या होता है। पूरा पानी निकाल के स्पिनिंग करती है मशीन, कपड़ों को सुखा देती है, फिर से दोबारा से पानी लेती है और फिर से कपड़ों को धोती है। ये प्रोसेस होता है रिंस में। क्योंकि मैं आपको बता रही हूँ, वीडियो बना रही हूँ, इसलिए मैं बार बार यहाँ पे आपको आके बता रही हूँ प्रोसेस उसका कि कैसे हो रहा है। अगर आप घर में यूज़ करते हैं तो आपको बिल्कुल भी देखने की, ध्यान देने की ज़रूरत ही नहीं है। डायरेक्टली आपका जो है लास्ट में बीप बजेगा, तब आप देखिए, तब आपके जो कपड़े हैं पूरे सूख चुके होंगे। तो इतना सिंपल है इसको चलाना। देखिए अभी स्पिनिंग शुरू हो चुकी है, तो ये रिंस ही चल रहा है, यहाँ पे रिंस मोड ही चल रहा है और आप स्पीड देख सकते हैं स्पिनिंग का। तो नॉर्मल मोड पे यहाँ पे हमें ध्यान देना है कितने बार मशीन पानी लेती है। बहुत लोगों के क्वेश्चन आते हैं, मशीन यहाँ पे नॉर्मल मोड में लेती है दो बार पानी, एक शुरू में और एक मिडल में। तो इसके बाद फिर से मशीन जो है पानी लेगी। अभी थर्टी फाइव मिनट्स बचे हुए हैं, रिंसिंग चल रहा है और अब देखिए पूरा ड्राई होने के बाद में फिर से मशीन ने पानी लेना शुरू कर दिया है। तो मैंने यहाँ पे टैप को ऑन ही रखा था, इसलिए मैं बोलती हूँ कि टैप को आपको ऑन रखना है क्योंकि आपको पता नहीं चलेगा मशीन कब पानी ले रही है और फिर मशीन एरर बताएगी, इसीलिए आपको टैप को हमेशा ऑन ही रखना है। जैसे ही उसको पानी की नीड होती है वो पानी ले लेती है मशीन। अभी रिंस प्रोसेस ही चल रहा है। फोर लेवल तक पानी भरेगी मशीन, उसके बाद में फिर से दोबारा से घूमेगी, कपड़ों को धोएगी। तो चलिए पानी भरने देते हैं पूरी तरीके से। तो पानी भरना यहाँ पे बंद हो चुका है, टैप को अपने आप ऑफ कर दिया है मशीन ने, क्योंकि यहाँ पे फोर लेवल तक पानी भर चुका है। और अब फिर से कपड़े रोटेट होना शुरू हो चुके हैं। ट्वेंटी एट मिनट्स अभी भी बाकी है और रिंस प्रोसेस ही अब तक चल रहा है। तो यहाँ पे देखिए ट्वेंटी वन मिनट्स बाकी है और रिंस होने के बाद में स्पिन पे आ गया है फंक्शन और अब यहाँ पे स्पिनिंग चल रही है। तो बीस मिनट तक कंटिन्यूसली यहाँ पे स्पिनिंग चलेगी। एक्चुअली बीस मिनट तक नहीं चलती है, पाँच मिनट तक ही चलती है स्पिनिंग आखिरी में, क्योंकि हमने यहाँ पे मानसून ऑप्शन सिलेक्ट किया हुआ है पंद्रह मिनट का, इसलिए पंद्रह मिनट एक्स्ट्रा चल रही है, जिससे कि ज़्यादा आपके कपड़े सूखेंगे। दोस्तों हो सकता है यहाँ पे जो है वीडियो लंबा हो रहा होगा, लेकिन मुझे आपको डिटेल एक्सप्लेनेशन देनी है, सब कुछ आपको क्लियरली बताना है, क्योंकि बहुत लोगों ने ये मशीन ख़रीदी है मेरे सब्सक्राइबर्स ने, और मैं चाहती हूँ उनको बिल्कुल भी कन्फ्यूजन ना रहे इसे ऑपरेशन ऑपरेट करने में।
इस वीडियो को देखने के बाद आपका ए टू जेड डाउट, सारा डाउट मशीन के बारे में क्लियर हो जाएगा। तो 20 मिनट बचा है, 20 मिनट ये पूरा स्पिन करने वाला है और यकीन मानिए 15 मिनट से ही आप इसका जो है स्पिनिंग करोगे, बहुत अच्छे कपड़े सूख के निकलते हैं और बहुत जल्दी ड्राई हो जाते हैं। आप बाहर डालेंगे इसके बाद में तो मैं ये नहीं बोल रही हूँ कि हंड्रेड परसेंट ड्राई होते हैं, पार्शली ड्राई होते हैं, एटी परसेंट तक ड्राई हो जाते हैं, बाकी बीस परसेंट आपको बाहर सूखने के लिए डालना पड़ता है जहाँ पे भी आप कपड़े सुखाते हैं। काफ़ी हद तक यहाँ पे कपड़े सूख जाते हैं पंद्रह मिनट के ऑप्शन से ही। अगर आप तीस मिनट का करते हैं, तीस मिनट कंटिन्यूसली यहाँ पे स्पिन होगी मशीन और बहुत अच्छे कपड़े आपके फिर से ड्राई हो जाएंगे। दोस्तों ये मशीन जो है उसे ऑपरेट करना बहुत आसान है, आपने देख ही लिया पूरा प्रोसीजर। इनफैक्ट मैंने आपको एडिशनल फीचर जो है आपको मानसून साइकिल चेंज करके बताया, इसीलिए टाइमिंग जो है वो एक्स्ट्रा हो गया है। लेकिन आप बहुत ही आसानी से इसे 28 मिनट में का सारे कपड़े आपके धुल के निकल जाएंगे, वो भी सूख के निकल जाएंगे पार्शली। तो आप चाहते हैं बजट में वॉशिंग मशीन लेना तो इस वॉशिंग मशीन को आप ज़रूर लें, क्योंकि जब से मैंने इसे लिया है मुझे काफ़ी टाइम हो गया, मैं डेली इसका इस्तेमाल करती हूँ। मैं बहुत खुश हूँ इस मशीन से और कोई भी दिक्कत मुझे आज तक इसमें नहीं हुई है। तो फुल्ली ऑटोमेटिक जो ये मशीन है बहुत ही ईजी है ऑपरेट करने में। आप इसे गिफ्ट भी कर सकते हैं अपनी मम्मी को, ये उनको बहुत पसंद आएगी क्योंकि ये बहुत ईजी है। तो यहाँ पे देखिए बस दो मिनट बचे हुए हैं प्रोसेस को कंप्लीट होने के लिए। स्पिनिंग चल रहा है। दोस्तों ये जो मशीन है इसकी प्राइसिंग अराउंड आपको फिफ्टीन थाउजेंड से लेके एटीन थाउजेंड के बीच में मिल जाएगी। बीच में मैं इसलिए बोल रही हूँ ताकि ऑफ़र क्योंकि चेंज होता रहता है, तो मैं लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, वहाँ से जाके आप चेकआउट कर सकते हैं और बाय कर सकते हैं इसे बढ़िया डिस्काउंट्स में। बस लास्ट एक मिनट बचा हुआ है प्रोसेस को कंप्लीट करने के लिए। इसके बाद मैं खोल के बताऊँगी आपको कि कितना हद तक हमारे कपड़े सूखे हैं। और इसमें चाइल्ड लॉक का भी ऑप्शन है जो कि बहुत ही फ़ायदेमंद है अगर आपके घर में बच्चे हैं तो। लास्ट एक मिनट बचा हुआ है और साइकिल यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है। मशीन जो है स्पिनिंग स्टॉप कर दिया है मशीन ने। अब ये ऑटोमेटिकली ज़ीरो हो जाएगा, उसके बाद बाद में एक बीप बजेगी। तो यहाँ पे साइकिल कंप्लीट हो चुका है, पावर को ऑफ कर देते हैं, लेकिन उसके पहले बीप सुनिए आप किस तरीके से बीप बजाती है मशीन। म्यूज़िक आपने सुना, इसका मतलब प्रोसेस हमारा कंप्लीट हो चुका है। अब हम पावर को यहाँ पे ऑफ कर देंगे, मेन स्विच को ऑफ कर देंगे और टैप को भी हम, नल को भी हम यहीं पे बंद कर देंगे। सारी चीज़ बंद करने के बाद में अब मैं आप आपको ओपन करके बताती हूँ किस तरीके से हमारे कपड़े जो है सूखे हैं। तो यहाँ पे देखिए कपड़े जो है बहुत ही अच्छी तरीके से सूख गए हैं। एक कपड़ा मैं आपको निकाल के बताती हूँ। और इस मशीन की खास बात ये भी है दोस्तों कि कपड़े जो है आपस में उलझते भी नहीं हैं।
तो देखिए यहाँ पे कपड़े जो हैं कितनी अच्छी तरीके से ड्राई हो गए हैं। बस आप थोड़ी देर के लिए इसको बाहर डालेंगे तो पूरी अच्छी तरीके से हंड्रेड परसेंट ये ड्राई हो जाएंगे। तो देखिए बिल्कुल भी यहाँ पे पानी नहीं निकल रहा है, मेरे हाथ पे भी आप देखिए बिल्कुल भी पानी आपको नहीं दिखेगा। तो I hope दोस्तों आपको सारा कन्फ्यूजन आपका क्लियर हो गया होगा। तो मैंने आपको लंबे प्रोसीजर से ही बताया कि कैसे मशीन को ऑपरेट किया जाता है। अगर अभी भी कोई कन्फ्यूजन है आपको तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, आपकी कन्फ्यूजन सॉल्व करने की पूरी पूरी कोशिश मैं करूँगी।
दोस्तों कैसी लगी आपको मेरी वीडियो? उम्मीद करती हूँ वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो के नीचे लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन के साथ सब्सक्राइब करेंगे तो सारी नोटिफिकेशंस मेरे वीडियो की आपको सबसे पहले मिल जाएगी। अगर आप इस वॉशिंग मशीन को खरीदना चाहते हैं तो लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां से जाके आप चेकआउट कर सकते हैं और इस वॉशिंग मशीन को अपना बना सकते हैं, वो भी बढ़िया डिस्काउंट्स में। Thank you so much watching this video friends, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।